Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ sima और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो मेरा टॉपिक आज आपके साथ देख रहे हो, ये है मेरी चेरी का प्लांट, जिसको मैंने छः महीने पहले ही इसको लेके आई थी घर पे, और छः महीने में इस पे ये बहुत ही बड़ा भी हो गया है और इस पे फ्लावरिंग भी अभी शुरू हो गई है। अभी मैं आई हूँ फ्लावर तोड़ने, तो देखा कि इसकी इसे फ्लावरिंग शुरू हो गई है। तो फ्रेंड्स ये जो देखो फ्लावरिंग शुरू हो गई है, अभी आ रही है फ्लावरिंग। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो आपके गार्डन में भी ऐसी फ्रूटिंग प्लांट आप ऐड करना चाहते हो तो ये चेरी का प्लांट भी आप ऐड कर सकते हो। अभी ये bardos cherry की प्लांट है और इससे बहुत अच्छी बॉन्साई भी आप बना सकते हो। तो एक बहुत ही अच्छी प्लांट है। इसको मैंने शायद वन फिफ्टी रुपीज़ में मैंने इसको लाई थी लगभग छः महीने पहले, और ये अभी छः महीने में ये अच्छी तरीके से अपने आप को इतने ज़्यादा ग्रो कर लिया है। तो ये जो चेरी का प्लांट है फ्रेंड्स, इसको लगाने का जो तरीका है, आप नर्सरी से इसको ख़रीद सकते हो, इसको आप शीट से भी ग्रो कर सकते हो अगर आपके पास शीट है, लेकिन मेरे ख्याल से नर्सरी से लाना ही बेहतर होगा। शीट से कभी-कभी नहीं भी ग्रो होती है। तो नर्सरी से आप इसको लाओ, इसको ला के नर्सरी से लाने के दो दिन बाद आप इसको शिफ्ट करो। मैंने जो यहाँ इस पॉट पे ये लगभग चौदह इंच का पॉट है, पहले मैंने टेन इंच की पॉट पे शिफ्ट किया था, अभी मैं ये चौदह इंच की पॉट पे मैंने इसको तीन महीने बाद ही मैंने शिफ्ट कर दिया, क्योंकि ये जो प्लांट है धीरे धीरे इतना बढ़ चुका था, बढ़ रहा था, तो मैंने इसको बढ़ने के लिए स्पेस दिया। तो अगर आप आपकी प्लांट आप नर्सरी से लाते हो तो पहले दस इंच के गमले में ही लगाओ, क्योंकि उतना बड़ा नहीं चाहिए। फिर धीरे धीरे जब ये अपने आप को एकदम इसकी ग्रोथ पकड़ ले तो आप इसको इसकी पॉट रिपोर्ट को चेंज कर दो, इसको रिपोर्ट कर दो। तो फ्रेंड्स इसके लिए इसकी जो मिट्टी है वो तो आपको एकदम वेल ड्रेन्ड सॉइल बनाना चाहिए, पॉट पे होल होना चाहिए। तो मिट्टी के जो मैंने मिट्टी ली थी इस पर एक भाग मैंने gardening सॉइल ली थी, एक भाग मैंने लिए था जो गोबर खाद है, एकदम डिकम्पोज्ड गोबर खाद लिए थे, वर्मी कॉम्पोस्ट लिया था मैंने। उसके बाद जो बोन मिल है, बोन मिल मैंने एक समान मात्रा में बोन मिल भी लिया था, और, और मैंने लिया कि जो नीम खली है, ठीक है। तो इसको मिला के एक अच्छी फर्टाइल मिट्टी बना के मैंने इसको लगा दिया था, और आप इसकी छः महीने में इसकी ग्रोथ देख सकते हो। इस, देखो इसकी फ्लावरिंग भी अभी शुरू हो गई है। तो मेरे पास मैंने इससे पहले चेरी का प्लांट मैंने नहीं देखा, तो अभी मैं वो अच्छा भी लगता है जब देखती हूँ कि चेरी का प्लांट पे ऐसे फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। अभी हल, कुछ दिन बाद फ्रूटिंग भी शुरू हो जाएगी, तो आप भी इसको ला सकते हो। इस प्लांट को लगाने के बाद आप सेमी शेडेड एरिया में इसको आप रख दो। बहुत ज़्यादा डायरेक्ट सनलाइट अगर पड़ती है तो आपकी प्लांट ख़राब होती है, तो इस प्लांट को आप थोड़ी सी शेडी में रखो, ठीक है। जहाँ सिर्फ मॉर्निंग की धूप ही लगती हो, दोपहर की धूप की इसको ज़रूरत नहीं है, एकदम डायरेक्ट सनलाइट की ज़रूरत नहीं है। और अभी तो बहुत ज़्यादा गर्मी भी है तो इसलिए मैंने इसको ऐसी जगह पे रखा है जहाँ मॉर्निंग की धूप ही लगती है। जब अभी मॉर्निंग है तो अभी की धूप ही लगेगी, लगभग दस बजे तक इस पर सनलाइट लगेगी, उसके बाद इसकी इसकी जो इस पर सनलाइट नहीं लगेगी, इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट लगेगी। तो देखो इसकी लीव्स भी देख सकते हो और प्लांट बहुत ही एकदम ही अच्छी ग्रो कर रही है और एकदम ही हेल्दी भी है। तो इस तरीके से आप इसको लगा दो। फ्रेंड्स, अगर मिट्टी फर्टाइल हुई तो आपकी प्लांट बहुत जल्दी ही ग्रोथ पकड़ लेती है। फिर भी अभी फ्लावरिंग शुरू हो गई है तो मैं इस पर अभी दूँगी, इसकी जो मिट्टी है इस पर मैं अभी मैंने थोड़ी सी कोकोपीट भी मिला के मैंने इस पर मल्चिंग कर दी थी। तो इस पर मैं अभी जो अभी जो इसको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होगी क्योंकि इस पर फ्रूटिंग शुरू हो गई है, तो इसके लिए जो फर्टिलाइज़र मैं यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स, इस प्लांट को जो इसकी जो मिट्टी है उसको इसकी मिट्टी की पीएच लेवल बनाए रखना ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं इस पर देती हूँ जो ऑरेंज पील होती है, ऑरेंज पील को पाउडर बना के आपने मेरी बहुत सारी वीडियोस पे देखे होंगे कि मैं ऑरेंज पील और बनाना पील को नहीं फेंकती, उसको ही मैं यूज़ करती हूँ। और ऑरेंज पील और बनाना पील को एक साथ करके मैं इस पर दे दूँगी। और देने के बाद वाटरिंग मैं सुबह शाम ही वाटरिंग करती हूँ। अभी गर्मी है, इसकी मिट्टी जो है उसकी थोड़ा सा मॉइस्ट रखना ज़रूरी होती है। मिट्टी एकदम ड्राई नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी मॉइस्ट, इसलिए मैंने इस, इसको कोकोपीट इसे मिट्टी के साथ कुछ दिन पहले कोकोपीट भी मिला दिया था क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो इसलिए इसकी मिट्टी पे मॉइस्ट बना रहे, इसलिए मैंने इस पर कोकोपीट भी मिला दिया था। नहीं तो आप इस पर जो ग्रास होती है आ, हमारे गार्डन में जो अननेसेसरी ग्रास उठ जाती है उसको आप काट के सुखा के ग्रास से भी आप मल्चिंग कर दो, क्योंकि इस प्लांट को जो है फ्रेंड्स गर्मियों में इसको मल्चिंग ज़रूरी है, क्योंकि इसकी मिट्टी को मॉइस्ट रखने के लिए आपको या तो मल्चिंग करना चाहिए या तो आप इसको कोकोपीट से भी मल्चिंग कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इसकी देखभाल कर सकते हो। और फ्रूटिंग के टाइम आपको तो थोड़ा सा देखभाल करना ही पड़ेगा, आप इस पर खली का पानी भी आप दे सकते हो, तो आपकी प्लांट भी बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगी और आपकी प्लांट फ्रूटिंग भी होगी। तो इस तरीके से आप इस प्लांट को लगा सकते हो। और इस प्लांट को अगर चाहो आप बॉन्साई की रूप भी दे सकते हो। और फ्रेंड्स प्रूनिंग तो ज़रूरी है, आपको पता है प्रूनिंग करने से क्या होता है, प्रूनिंग से आपकी जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा फैलती है। और मैं भी यही काम मैं लगाने के लगभग दो महीने बाद ही मैंने प्रूनिंग शुरू कर दी थी। थोड़ी थोड़ी प्रूनिंग मतलब एकदम हार्ड प्रूनिंग नहीं की थी, जैसे कि ये वाला है, इसको मैं ये जो इसको मैंने ऐसे इस तरीके से मैंने पिंचिंग करती रही और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये प्लांट फैल गई है और अच्छा भी लगता है देखने में। तो आप भी लगा सकते हो। और अभी तो बारिश का मौसम आ रहा है, मानसून आ रहा है, तो इस प्लांट को लगाने का एकदम अच्छा टाइम अभी आ गया है, तो लगा सकते हो। देखो फ्रेंड्स, मैंने इसकी फ्लावर, चेरी की फ्लावर मैंने कभी नहीं देखी, तो ये देखो चेरी की फ्लावर और भी है, आपको दिखाती हूँ। और ये देखो ये भी एक फ्लावर है और अच्छा लग रहा है, इसलिए सोचा कि ये वीडियो आपके साथ शेयर कर लूँ फ्रेंड्स। इसमें जब फ्रूटिंग होगी तो भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स मेरी ये चेरी का प्लांट आपको पसंद आई। अगर पसंद आई लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल पे बने रहिए। मेरे चैनल को देखने के लिए और इतने अच्छे अच्छे कमेंट देने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए और gardening कीजिए और सेफ़ रहिए, घर पे रहिए। Thank you.